तो अनुसार्यानों मेरा प्यार पर या नमस्कार ते आज जपां सावंद मीने वेच खाई जानवाली पंजाव दी बहुत ही ज्यादा फेमस रेसिपी पूड़े अते खीर बनान जा रहे हैं जो बहुत ही जल्दी और टेस्टी बन के त्यार हुन देयान तो चलिए ज्यादा टाइमन लेंदी हो एतो आड़ा करदेया रेसिपी नु शुरू इस रेसिपी नु पड़ा आंदे लेही मैं इते गुड ले आ गुड मैं एक कटोरी पार के ले आयाया मेरे कटोरी तुई देख सकते हो इदे विच मैं थोड़े ज़े गुड काड के राख लेया ओ कित्थे पानी पाके इन्नु दास पंदरांद मेंट दे ले या पायायनू प्यों के राख देना ताकि जो मोटमोटा गोडा ओ चंगी तरह न आल गाल जाय और मिक्स हो जाय पानी देवेच तो दास पंदरांद मेंट हो चुके नाया तहु नप्पाकी करना मैं एथे लिए वड़े अच्छी तरह नाल गुड़ जेड़ा है तो बस इन्नों अपा छान लेया तो इदर में जिस कप कटोरी दे नाल गोड़ लेया ही ओही कटोरिया पारके मैं दो कटोरिया आटे दिया लेया गेहुँद आटे नाल गोड़ जेड़ा लेया और जेड़ी चाशनी अपा बना के रखिया ना मिक्स करके गोड़ो और पाणी दी थोड़ा थोड़ा करके अपाई दे विच्छ पादने और थोड़ी जी पादने एक चमज देकरीव सोंफ और गोड़ा दा जेड़ा कॉम्ब अपा तेल दे नाल ग्रीस का लेया और मैं कडशी एक कडशी पार के बैटर लेया है और ये बैटर तवे दोते फिला देता हल्की हाथ ना फिलाना और देख सकते तो ही दो मेंट दे वेची कलर जेड़ा उपरो चेंज हो गया दा इदी ए निशानी है कि ये पाक के पूरी दर दे नाल त्यार हो चुका है तो हूं अपा की करन 나 कि इननु पल्टा देना बड़े अराम जे नाल तांकि ये तुट्टे ना और फट्टे न हम बहुत ही अराम नाल इननु पल्टा देना lightning आपां और मैं फेस्पैचुला लिएमीन omega-3 मीन सर्फ टेमाने लगदी पूड बोध ही पाड़ी प्धal बन के त्यार होए है। साight पोड़े आपके त्यार कर लेने है। इननु अपा उतार लन्या और बाकी सारे अध्याइ बना के त्यार का लन्या। फोन अपा चल दें हाँ, खीर बनाना। खीर बना अंदेले मैं एक कटोरी जड़ी मैं फड़ी होई है चोल ले हैं मैं बासमती वाले चावा ले हैं पर एक चोलानों मैं चंगी तरह नेना दो तो तिन वार तो लाना तो ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इदो पर जो भी तूल मिट्टी विगारा लगियूं दी है औ दो तिन वारी तोना बहुत ज़रूरी है सब तो पहला यही काम करना तो ही कि चोल ही लेने और चोल तोने है तो उन्तो बात थोड़ा जा पानी पाके इन्नों मैं राखा देता एक साइड दे तहुं चल दे यां दूसरे पास से दास मिंट तक चोल पेरे न और थोड़ा जे फोल चुके है इदे विच्चो मैं जड़ा चमज फड़े आ वहाँ एक चमज पारके ग्राइंडर जार दे विच पारी है और एक की चमज एद नाल मैं पानी पारी है पारके और इन्नों अपा ग्राइंड कार लेना यह चोला सब्सक्राइबूं वाट ग्राइंड कन वाले जड़े चावला उदा की फाइदा खीर देवेच़ उदा ए फाइदा की खीर जड़ी है बोध ही चंगी तरान देनाल गाल जण्दी और इन्नी गाडी खीर बाण के त्यारों दिया बोध ही टेस्टी भी लगदिये खानू और बोध ही दिखन विचे भी बहुत ही ज़्यादा सुन्तर लग दिया बसे चोल वी देनाली अपा पादेते हैं उन अपा घीर नुँ अच्चंगी तरान देनाल गड़कन दिनने हैं 15-20 मिंट तक ही इन्नू पकाणा आपा और पकांदे पकांदे तो यह देख सकते हो कि खीर किनी सोनी गाड पांतों बार इन्नू पकाल आना चंगी तरान देनाल होन एक गोड़दी बारी जेड़ा में पहले काड़के रख्या ही एमें किते ही उसकरना है खीर देख सकते हैं सिर्फ एक चंबच खीर देवेचे गोड़ पाके इन्नू दो तो तेन मिंट लेए पकालान है गोड़ पांदे नाल खीर दा कलर ओ टेस्ट सो गुणा ज्यादा बढ़ जन्दा एक वरी बनाके जरूर दिख्यो एक गोड़ वली पूड़े और खीर बान के त्यार है सोफ्ट पन के पूड़े त्यार हुन दे और खीर तेनी ज्यादा लाजवाब बन दी है कि तुसी डेली बिना के खाओगे एद्दा दिन में रेस्पी देनाल मिल दे अगली बाद